सबीका नमस्कार आज की वीडियो में देखेंगे कि अगर आप अपने घर या ओफिस के लिए मॉडेलर स्विचेज और सॉकेट्स खरीदने का प्लान कर रहे हैं तो इन दस टिप्स को जल्दी से सुन लीजिए उसके बाद ही अपना डिसीजन लीजिएगा तो टिप नमबर वन है डिजाइन, गैप, डेप्थ और इंटीरियर कंस्ट्रक्शन जो है स्विच और सॉकेट का वो बहुत जादा मैटर करता है क्योंकि करेंट लगने का खतरा रहता है अगर स्विच में पानी चला जाए तो खास करकि वेट प्लेसेज जैसे बाथरूम और टॉइलेट्स में इसका ध्यान रखना और भी ज़रूरी हो जाता है तो प्लास्टिक के बने हुए स्विच सॉकेट खरीदे ये मौश्यर को रुकने नहीं देते और एक बहतरीम इंसुलेशन प्रोवाइड करते हैं टिप नमबर टू जब भी हम स्विच या सॉकेट का यूज करते हैं तो हम या उस पे कुछ प्रेशर लगाते हैं कभी-कभी तो लोग बस गुस्से में स्विच को अन उफ करते हैं तो मैटीरियल ठिक और द्यूरेबल होना चाहिए जो तूटे नहीं क्योंकि एक बार भी हलका सा तूट जाने पर आपकी फिंगर अंदर के मेटल की कॉन्टैक्ट में आ सकती है उससे आपको करेंट लग सकता है टिप नॉमबर थ्री आपके लिए है कि करेंट रेटिंग जरूर चेक करें फिक है अपनी रिक्वार मेंट के हिसाब से ही राइट स्विच सॉकिट यूज करें टिप नमबर 4 आपको ये decide करना होगा कि switch socket fire retardant material से बने हूँ और उसमें shutter लगा हो जो बच्चों की safety के लिए बहुत ही ज़रूरी है आजकल modern switches में shutter लगा हुआ ही मिलता है तो वो ही आप choose करेंगे तो better है टिप नमबर 5 आपके लिए है कि सिर्फ बहुत switch socket खरीदे जो ISI मार के साथ आपे है नेक्स टिप टिप नमबर 6 ऐसे switches खरीदे जो बिना ज्यादा शोर करें on on off हो जाए करें और ज्यादा pressure भी ना लगाना पड़े टिप नमबर 7 है कि हमेशा अच्छे branded प्रोड़क्ट सी चूज करें क्योंकि इसकी life करीबन 2 lakh clicks के होती है जो आपकी पूरी lifetime के लिए बहुत ही sufficient होगा टिप नमबर 8 आपके लिए जो है वो बहुत ही जरूरी टिप है क्योंकि अकसरी problem आती है लोगों को तो आपका जो switch or socket है वो repair हो जाना चाहिए easily repairable होना चाहिए और easily replaceable होना चाहिए तो market में यह असानी से आपको मिल जाया करें ऐसे ही switches को आपको लगाना है जो market में easily available होए टिप नमबर 9 आपके लिए यह है कि आजकल जो आपके sockets आ रहे हैं वो multiple pins में आ रहे हैं तो आपको देखना है कि आपके जो electrical appliances है वो उनमें लग पाएंगे या फिर नई लग पाएंगे तो वह भी आपने sockets को जड़ा इस चीज़ का भी ध्यान रखकर देखिए तो इसमे पे ही रखें ऐसे ही products पे रखें जो reputable हो branded हो क्योंकि इन सब tips जो मैंने आपको गताई हैं यह सब सिर्फ इन branded चीज़ों के अंदर ही आपको मिल पाएंगे मेरे पास यह हैबल्स का crab tree का यह आप अपने सामने देख सकते हैं switches, sockets वोगरा और सामने उसके साथ में मैंने Wipro क Convex का रखा हुआ है जो कि इससे भी better quality में आपको मिलता है तो आपको anchor, wipro, hevels इन सब companies के जारत switches, sockets वगरा आप choose कर सकते हो इसके मेरे description में भी buy links आपको provide करे हैं जहां पे आपको lowest prices पे switches, sockets, regulators वगरा इन सब चीज़ों को आप खरीच सकते हो जाकर और अगर आप Noida में रहते हो या Noida के आसपास अगर आप रहते हो तो आप हमारे store पे जरूर visit करें हमसे मिले हम आपको एक साई guidance भी देंगे और एक साई price पर भी आपको product provide करवाएंगे wholesale rates पे और जानकारी चाहिए तो नीचे description में आपको WhatsApp का मेरा number मिल जाएगा कोई न कोई आपको मेरी company से reply ज तो इस वीडियो को यहीं खतम करता हूँ और आप इन 10 tips को follow करो और अपना एक साही purchase करना ठीक है so bye and take care of yourself and your loved ones and let's meet in the next video करो एक से क्या आपको हिंगरा की हाए्ट याँ और नीचे साई बांट वहीं बांट हुँ, शत्म में करता हRE बांट थे श May 5 आपको में अीचे है झाल झाल